इंपॉर्टेंट Results कौन से थे, मार्केट आवर्स के बाद कौन से Results आए और उन पर किस तरह की ब्रोकरेज हाउसेस के रिपोर्ट्स हैं। पूजा हमारे साथ बनी हुई है। पूजा बताएँ कहाँ कहाँ एक्शन देखने को मिला?
जी, ढेर सारे नतीजे आए हैं। पहले निफ्टी कंपनी से अगर शुरुआत करें तो हीरो मोटोकॉर्प ने अपने नतीजे घोषित किए। नतीजे अनुमान से बेहतर हैं, जो आंकड़े हम एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे बेटर है, लेकिन गिरावट हर फ्रंट पर आपको दिखाई देगी, बट अनुमान से बेहतर नतीजे आए हैं। आय में 19 परसेंट की बढ़त, मुनाफे में 36 परसेंट की, माफ कीजिएगा, गिरावट आई है, मुनाफे में 36 परसेंट की गिरावट आई है। कामकाजी मुनाफा 32 परसेंट घटा है कंपनी का और मार्जिन में भी फोर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट से घटकर ट्वेल्व पॉइंट टू परसेंट के आए हैं। हम ग्यारह पॉइंट चार परसेंट के आसपास की उम्मीद कर रहे थे। वायदा बाजार में ट्रेंट ने अपने नतीजे घोषित किए हैं। नतीजे अच्छे दिखाई दे रहे हैं। आय में 75 परसेंट की बढ़त है, मुनाफे में 77 परसेंट की बढ़त कंपनी ने दर्ज की है और कामकाजी मुनाफे में भी करीब अट्ठावन परसेंट की ग्रोथ इस बार देखी गई है। सन टीवी के नतीजे भी अच्छे दिखाई दे रहे हैं। आय में छह परसेंट की बढ़त, मुनाफे में साढ़े तीन परसेंट की बढ़त, मार्जिन के फ्रंट पर नंबर्स काफी स्ट्रॉन्ग है, बीस परसेंट की बढ़त कामकाजी मुनाफे में देखने को मिली है। टाटा केमिकल्स के नंबर्स भी अच्छे दिखाई दे रहे हैं। आय में इक्कीस परसेंट की बढ़त आई है, मुनाफा सत्तर परसेंट से बढ़ा है कंपनी का और कामकाजी मुनाफा भी सोलह परसेंट की बढ़त वहां पर देखने को मिली है। आ, इसके अलावा कुछ कमजोर नंबर्स की बात करें तो जीएसपीएल के नंबर्स कुछ वीक हैं। आय में गिरावट आई है करीब उन्नीस परसेंट की, मुनाफा भी चौबीस परसेंट से घटा है कंपनी का। इसके अलावा कमिंस के भी नतीजों की अगर बात करें तो नतीजे मिले जुले हैं। बीस परसेंट की बढ़त हमें आय में दिखाई दे रही है, लेकिन कुछ कॉस्ट का प्रेशर इस बार कंपनी के नतीजों में देखने को मिल रहा है। आ, मुनाफा चार परसेंट से बढ़ा है। मार्जिन के फ्रंट पर अगर देखेंगे तो सिक्सटीन पॉइंट नाइन परसेंट से घटकर मार्जिन के जो नंबर्स आए हैं वो फिफ्टीन पॉइंट सेवन परसेंट पर आए हैं। तो ये कुछ नतीजे हैं। कुछ और भी आपको नतीजे बता देते हैं कैश सेगमेंट से। आईआरबी इंफ्रा के अगर नंबर्स देखेंगे तो मुनाफे में बढ़त हुई है, 69 करोड़ से बढ़कर 73 करोड़ आए हैं और आय की अगर बात करेंगे तो वहां पर गिरावट इस बार दर्ज हुई है। तो मिले जुले नंबर्स हैं आईआरबी इंफ्रा के। जोमैटो के नंबर सपाट है, आय 1420 करोड़ पर सपाट है अगर तिमाही दर तिमाही इसको कंपेयर करेंगे तो। इसके अलावा इस बार भी कंपनी ने कामकाजी घाटा ही दर्ज किया है, लेकिन घाटा ये घटा है, 310 करोड़ से घटकर 270 करोड़ का आया है और जो कुल ऑर्डर्स हैं उसमें करीब 90 परसेंट की ग्रोथ देखी गई है। तो काफी फ्लैट नतीजे नजर आ रहे हैं जोमैटो के भी। और आखिर में बात करते हैं गुजरात पीपावाव की, नंबर्स कमजोर हैं, मुनाफे में भी गिरावट दर्ज हुई है और आय भी 198 करोड़ से घटकर एक सौ अड़सठ करोड़ के फिगर्स कंपनी ने पोस्ट किए।
ठीक है, ये कुछ एक नंबर से जो पूजा आपको बता रही थी, इसमें कैश और एफ एंड दोनों के ही शामिल थे। अब जरा खबरों वाले।